नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि डोलो नि यूरोन एं्टी टैबलेट का उपियोग किन कंडिशन्स में किया जाता है। डोलो नियूरोन एंटी टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और डोलो नियूरोन एंटी टैबलेट की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। और यह भी discuss करेंगे कि डोलो नियूरोन एंटी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में डोनों नियूरोन एंटी टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। डोनों नियूरोन एंटी टैबलेट का उपयोग नियूरोपैथिक दर्द को ठीक करने के लिए किया जाता है। नियूरोपैथिक दर्द का मतलब होता है नसों का दर्द। नियूरोपैथिक दर्ध होने पर बहुत तेज दर्ध होना, जलन होना, सुईया चुगने जैसी समवेधना होना, प्वचा का सुन पर जाना और बिजली के करंट की तरह जटके के साथ दर्ध होना आधी लक्षन नियूरोपैथिक दर्ध होने पर हो सकते हैं. डाइबिटीज होने पर, शराब का अधिक सेवन करने पर, शरीर में कमजोरी होने पर और रीड की हड़ी से संबंधित कोई समस्या होने पर, मियूरोपैथिक दर्ध होने का रिस्क अधिक हो जाता है। दोनों Neuron Anti-Tablet के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है। दोस्तों कृपया वीडियो को लाइक करना नख भूलें। अब हम दिसकस करेंगे की दोनों Neuron Anti-Tablet को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है। दोनों Neuron Anti-Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर दोनों Neuron Anti-Tablet को दिन में एक बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं। दोनों Neuron Anti-Tablet की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको डॉलों Neuron Anti-Tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना डॉलों Neuron Anti-Tablet को नहीं लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की डॉलों Neuron Anti-Tablet की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में डॉलों Neuron Anti-Tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ परसंट व्यक्तियों में डॉलों Neuron Anti-Tablet की वजह से कुछ सामानने side effects हो सकते हैं। जैसे वजन का बढ़ना, नींड अधिकाना, सिर्चक्राना, कब्स, मुह में सूखापन, दिल की धड़कन का तेज होना और शरीर में ठकान हो सकती हैं। अगर आपको डॉलों Neuron Anti-Tablet को लेने के बाद कोई भी असामानने लक्षन होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। शराब का सेवन करने की वजह से नींद आने की समस्य ज्यादा गंभीर हो सकती है। इसलिए डॉलों Neuron Anti-Tablet के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर आपके डॉक्टर ने डॉलों Neuron Anti-Tablet को दिन के समय में लेने की सलाह दी है। तो आपको डॉलों Neuron Anti-Tablet को लेने के बाद driving और ऐसी मशीनों पर काम नहीं करना चाहिए। जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यक्ता होती है। क्योंकि डॉलों Neuron Anti-Tablet को लेने के बाद नींद अधिक आती है। यदि किसी व्यक्ति को डॉलों Neuron Anti-Tablet या इसके किसी भी इंग्रीडेंट जैसे गाबा पेंटिंग या नोरक्रिप्टिलिन आदी से एलर्जी है। तो ऐसे व्यक्तियों को डॉलों Neuron Anti-Tablet का सेवन नहीं करना चाहिए। और इसके बारे में डॉक्टर को भी पताना चाहिए। प्रेगनिंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉलों Neuron Anti-Tablet को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका डॉलों Neuron Anti-Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। झाल